तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 में हमसे क्या पूछा गया है। A motorcycle moving with the speed of 5 metre per second is subjected to an acceleration of 0.2 metre per second square. Calculate the speed of the motorcycle after 10 second and the distance travel in this time. तो यहाँ पे एक motorcycle है जिसकी यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी हमें यहाँ पे 5 मीटर पर सेकंड दे रखी है और एक्सेलरेशन हमें गिवन है 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब हमें यहाँ पे क्या बताना है कि जो उसकी स्पीड होगी 10 सेकंड बाद यहाँ पे कितनी होगी और हमें यहाँ पे बताना है कि वो यहाँ पे कितनी डिस्टेंस कवर कर लेगा। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या गिवन है। तो यहाँ पे उसकी इनिशियल वेलोसिटी गिवन है यू, यू हमें यहाँ पे कितना गिवन है 5 मीटर पर सेकंड और जो एक्सेलरेशन है वो हमें यहाँ पे कितना गिवन है 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और हमें यहाँ पे टाइम कितना गिवन है 10 सेकंड। तो 10 सेकंड में वो यहाँ पे कितना डिस्टेंस कवर करेंगे वो भी हमें यहाँ पे बताना है। तो डिस्टेंस हम यहाँ पे एस से डिनोट करते हैं। तो एक तो हमें यहाँ पे एस कैलकुलेट करना है और एक हमें यहाँ पे इसकी फाइनल वेलोसिटी भी क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, डिस्टेंस भी निकालना है। तो डिस्टेंस निकालने के लिए मैं यहाँ पे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ using second equation of motion, using second equation of motion. तो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन हमारा यहाँ पे क्या होता है, S equal to U T plus half A T square होता है। तो एस तो हमें यहाँ पे निकालना है, इसको एज इट इज़ लिखेंगे। इनिशियल वेलोसिटी हमें यहाँ पे 5 दे रखी है एंड टाइम हमें यहाँ पे क्या रखा है 10 सेकंड का दे रखा है, प्लस हाफ एक्सेलरेशन हमें यहाँ पे कितना गिवन है 0.2 गिवन है और टाइम हमें यहाँ पे 10 सेकंड दे रखा है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा। तो इसको यहाँ पे करते हैं फर्दर सॉल्व। तो ये हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा 50 प्लस एंड यहाँ पे इसको डिवाइड कर लेते हैं, यहाँ पे कितना हो जाएगा 0.1 एंड 0.1 को 100 से करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 10 आ जाएगा। तो एक्चुअल डिस्टेंस हमारी यहाँ पे कितनी आ जाएगी 60 मीटर आ जाएगी। तो वो यहाँ पे कितनी डिस्टेंस कवर कर लेगा 60 मीटर की डिस्टेंस कवर कर लेगा। अब हमें यहाँ पे क्या बताना था, उसकी स्पीड भी बतानी थी। तो स्पीड बताने के लिए मैं यहाँ पे first equation of motion use कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ using first equation of motion, using first equation of motion. तो फॉर्मूला हमारा यहाँ पे क्या होता है v equal to U plus A T होता है। तो v हमें यहाँ पे क्या बताना है, उसकी फाइनल वेलोसिटी या स्पीड बतानी है। तो v एज इट इज होगा, u हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा 5 मीटर पर सेकेंड प्लस एक्सेलरेशन हमें कितना गिवन है 0.2 एंड टाइम हमें यहाँ पे 10 सेकेंड का गिवन है। तो v इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 प्लस एंड 10 से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। तो v equal to 7 metre per second. तो जो उसकी यहाँ पे फाइनल स्पीड या वेलोसिटी होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी 7 मीटर पर सेकेंड होगी। तो होप आपको यहाँ पे ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।